हेलो दोस्तों, यदि आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हो तो आज का वीडियो आप लोगों के लिए है, क्योंकि आज की वीडियो में जानकारी देने वाला हूं हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट की ओर से जुलाई मंथ 2019 में निकाली गई सभी इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट जॉब्स की। देखिए, हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट की ओर से अलग अलग डिपार्टमेंट में लगभग 1000 vacancy भरी जाएंगी। तो देखिए, इस वीडियो में आपको इन vacancy के बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूं। मुझे पूरी उम्मीद है ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगा। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना किसी देरी के। सबसे पहले हम बात करते हैं iti candidate के लिए जॉब अपडेट की। देखिए, मॉडर्न iti Pragpur kangra में बद्दी की निजी कंपनी के द्वारा कैंपस इंटरव्यू का आयोजन 5 जुलाई को किया जाएगा। इसमें fitter, electrician, electronics, IT and ESM, turner, RAC और मशीनिस्ट ट्रेड में जिन कैंडिडेट ने 2018 या फिर इससे पहले iti की है, वे सभी कैंडिडेट इस कैंपस इंटरव्यू में भाग ले सकते हैं। और चयनित कैंडिडेट को कंपनी की ओर से सात हजार दो सौ रुपये प्रति माह प्रशिक्षण भत्ता दिया जाएगा। बात करते हैं नेक्स्ट जॉब अपडेट की। देखिए, हिमाचल प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन की ओर से चौवन vacancy भरी जाएंगी। इसमें इंस्पेक्टर इलेक्शन कानगो और एक्सटेंशन ऑफिसर की चौवन vacancy भरी जाएंगी। पे स्केल, तो देखिए इसमें आपका पे स्केल ग्यारह हजार नौ सौ दस रुपये से तेरह हजार नौ सौ रुपये होगा। Education Qualification, जिन कैंडिडेट ने ग्रेजुएशन की है वे सभी कैंडिडेट इन vacancy पर अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट, तो देखिए इन vacancy पर अप्लाई करने के लिए कैंडिडेट की एज 18 से 45 वर्ष के बीच होनी चाहिए। एप्लीकेशन फी, जनरल कैटेगरी के लिए एप्लीकेशन फी चार सौ रुपये और SC and other reserved category के लिए एप्लीकेशन फी सौ रुपये। Important dates, तो देखिए आप इन vacancy पर 2 जुलाई 2019 से 22 जुलाई 2019 तक अप्लाई कर सकते हो। बात करते हैं नेक्स्ट गवर्नमेंट जॉब अपडेट की। हिमाचल प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन की ओर से प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर और असिस्टेंट प्रोफेसर की 33 vacancy निकाली गई हैं। तो देखिए इसमें आपका पे स्केल रहेगा सैंतीस हजार चार सौ रुपये से सतासठ हजार रुपये। Education Qualification, जिन कैंडिडेट ने एमबीबीएस, एमडी या फिर एमएस की है वे सभी कैंडिडेट इन vacancy पर अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट, देखिए इन vacancy पर अप्लाई करने के लिए कैंडिडेट की एज 45 और 50 वर्ष रखी गई है। तो देखिए इसमें प्रोफेसर की 8 vacancy, एसोसिएट प्रोफेसर की 15 vacancy और असिस्टेंट प्रोफेसर की 10 vacancy भरी जाएंगी। एप्लीकेशन फी जनरल कैटेगरी के लिए चार सौ रुपये SC and other reserved category के लिए सौ रुपये। Important Dates, तो देखिए इन vacancy पर अप्लाई करने की लास्ट डेट है 16 जुलाई 2019। बात करते हैं नेक्स्ट गवर्नमेंट जॉब अपडेट की। हिमाचल प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन की ओर से सिविल जज की पांच vacancy भरी जाएंगी। पे स्केल, तो देखिए इसमें आपका पे स्केल सत्ताईस हजार सात सौ रुपये से चौवालीस हजार सात सौ सत्तर रुपये होगा। Education Qualification, जिन कैंडिडेट ने एलएलबी की है वे सभी कैंडिडेट इन vacancy पर अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट, तो देखिए जिन कैंडिडेट की आयु 22 से 35 वर्ष के बीच है वे सभी कैंडिडेट इन vacancy पर अप्लाई कर सकते हैं। देखिए इसके अलावा हिमाचल प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन की ओर से DSP का एक पद निकाला गया है। Education Qualification, जिन कैंडिडेट ने बीटेक की है वे सभी इस पद पर अप्लाई कर सकते हैं। पे स्केल, तो देखिए इसमें आपका पे स्केल पंद्रह हजार छह सौ रुपये से उनतालीस हजार रुपये होगा। एज लिमिट, तो देखिए इन vacancy पर अप्लाई करने के लिए कैंडिडेट की एज 21 से 35 वर्ष के बीच होनी चाहिए। एज लिमिट, देखिए इस vacancy पर अप्लाई करने के लिए कैंडिडेट की एज 21 से 35 वर्ष के बीच होनी चाहिए और इस vacancy पर अप्लाई करने की लास्ट डेट है 15 जुलाई 2019। बात करते हैं नेक्स्ट गवर्नमेंट जॉब अपडेट की। हिमाचल प्रदेश विधानसभा के द्वारा सात vacancy भरी जाएंगी। तो देखिए इसमें क्लर्क और chowkidar की vacancy भरी जाएंगी। Education Qualification, तो देखिए जिन कैंडिडेट ने एट्थ, टेन प्लस टू ग्रेजुएशन या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन किए हुए सभी कैंडिडेट इन सात पोस्टों पर अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट, तो देखिए इन पोस्टों पर अप्लाई करने के लिए कैंडिडेट की आयु 18 से 45 वर्ष के बीच होनी चाहिए। तो देखिए इसमें क्लर्क की एक vacancy, chowkidar की दो vacancy, जूनियर ट्रांसलेटर की दो vacancy, असिस्टेंट लाइब्रेरियन की एक vacancy और लॉ ऑफिसर की एक vacancy भरी जाएगी। तो देखिए अब हम पोस्ट वाइज Education Qualification की बात करें तो जिन कैंडिडेट ने ग्रेजुएशन की है और उनकी हिंदी में टाइपिंग स्पीड 25 वर्ड पर मिनट या फिर इंग्लिश में टाइपिंग स्पीड 30 वर्ड पर मिनट है, वे सभी कैंडिडेट क्लर्क की vacancy पर अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए जो कैंडिडेट एट्थ पास है वे chowkidar के पद पर अप्लाई कर सकते हैं और जिन कैंडिडेट ने हिंदी या फिर इंग्लिश में ग्रेजुएशन की है वे सभी कैंडिडेट जूनियर ट्रांसलेटर के पद पर अप्लाई कर सकते हैं।
जिन कैंडिडेट ने टेन प्लस टू की है और उनके पास लाइब्रेरी साइंस में डिप्लोमा है, वे असिस्टेंट लाइब्रेरियन के पद पर अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए, जिन कैंडिडेट के पास लॉ की डिग्री है वे लॉ ऑफिसर के पद पर अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए, बात करते हैं नेक्स्ट गवर्नमेंट जॉब अपडेट की। तो देखिए, हिमाचल प्रदेश पोस्टल सर्कल की ओर से ग्रामीण डाक सेवक की सात सौ सत्तावन vacancy निकाली गई हैं और इन vacancy पर अप्लाई करने की लास्ट डेट है पाँच जुलाई 2019। पे स्केल की बात करें तो इसमें आपको दस हजार रुपये प्रति माह दिया जाएगा। Education Qualification, तो देखिए जिन कैंडिडेट ने टेंथ की है वे सभी कैंडिडेट इस vacancy पर अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट, इन vacancy पर अप्लाई करने के लिए कैंडिडेट की एज 18 से 40 वर्ष के बीच होनी चाहिए। एप्लीकेशन फ़ी, तो देखिए for law officer general category के लिए छः सौ रुपये, for assistant librarian, for junior translator, for clerk general category के लिए चार सौ रुपये और chowkidar में जनरल कैटेगरी के लिए दो सौ रुपये। तो देखिए रिजर्व्ड कैटेगरी में लॉ ऑफिसर के लिए एक सौ पचास रुपये और असिस्टेंट लाइब्रेरियन, जूनियर ट्रांसलेटर और क्लर्क के लिए रिजर्व कैटेगरी में सौ रुपये और रिजर्व कैटेगरी में chowkidar के लिए एप्लीकेशन फ़ी रहेगी पचास रुपये। Application fee for unreserved OBC economical weaker section male candidate के लिए एप्लीकेशन फ़ी रहेगी सौ रुपये। For all female SC ST PWD candidate के लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं ली जाएगी। तो देखिए इन vacancy पर आप 6 जून 2019 से 5 जुलाई 2019 तक अप्लाई कर सकते हो। बात करते हैं नेक्स्ट गवर्नमेंट जॉब अपडेट की। तो देखिए हिमाचल प्रदेश ग्रामीण बैंक में विभिन्न वैकेंसियां भरी जाएंगी। इसमें ऑफिस असिस्टेंट मल्टीपर्पज में 102 vacancy, ऑफिसर स्केल वन में 43 vacancy, officer scale two treasury manager में एक vacancy, officer scale two law में एक vacancy, ऑफिसर स्केल सीए में एक vacancy और ऑफिसर स्केल टू आईटी में दो vacancy भरी जाएंगी। तो देखिए यदि हम इन vacancy पर अप्लाई करने Education Qualification की बात करें तो ऑफिस असिस्टेंट मल्टीपर्पज और ऑफिसर स्केल वन की vacancy पर वे सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने ग्रेजुएशन की है। इसके अलावा officer scale two marketing officer के पदों पर वे सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने एमबीए की है। और officer scale two treasury manager की vacancy पर वे सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने सीए या फिर एमबीए की है। ऑफिसर स्केल टू लॉ की vacancy पर वे सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं जिनके पास लॉ की डिग्री है। तो देखिए ऑफिसर स्केल टू सीए की vacancy पर वे सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने सीए की है।
और ऑफिसर स्केल टू आईटीआई की vacancy पर वे सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने ग्रेजुएशन की है। तो देखिए एज लिमिट की बात करें तो ऑफिसर स्केल थ्री और टू के लिए मिनिमम एज है 21 वर्ष। ऑफिसर स्केल वन और ऑफिस असिस्टेंट की मिनिमम एज है 18 वर्ष। ऑफिसर स्केल थ्री के लिए मैक्सिमम एज है 40 वर्ष। ऑफिसर स्केल टू के लिए मैक्सिमम एज है 32 वर्ष और ऑफिसर स्केल वन के लिए मैक्सिमम एज है 30 वर्ष। ऑफिस असिस्टेंट के लिए मैक्सिमम एज है 28 वर्ष। एप्लीकेशन फ़ी तो देखिए जनरल कैटेगरी के लिए छः सौ रुपये और S C S T P W D candidate के लिए सौ रुपये। Important dates तो देखिए इन vacancy पर आप 18 जून 2019 से 4 जुलाई 2019 तक अप्लाई कर सकते हो। तो देखिए ये थी पूरी जानकारी हिमाचल प्रदेश के कैंडिडेट के लिए जुलाई मंथ में होने वाले गवर्नमेंट एग्जाम के बारे में। आज की वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching.